नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आप लोगों को गुड मॉर्निंग। ये जितने भी Andhbhakt हैं ना, इन लोगों का हिंदुत्व फर्जी है। मैं उद्धव का नाम तो सुना ही होगा, udhav thakrey साहब का। मुझे ये बताओ Andhbhakt हो कि udhav thakrey हिंदू है या नहीं है? अगर हिंदू हैं तो उनका भी सपोर्ट करना चाहिए तुम्हारे को। देखो, तुम लोग एक भीड़ हो जिसको जमा किया गया था चुनाव जीतने के लिए, जीत लिए, हो गया काम। हम्म? सियासत की बिसात के ऊपर नेले पे धेला पड़ता है, याद रखना इस बात का। हम्म? सियासत में कहीं भी अंत नहीं होता और कहीं शुरुआत नहीं होती। मैं इस बात के लिए दावे के साथ कह सकता हूँ, आज की तारीख में जो भी 8-10 करोड़ मेंबर हैं आज की तारीख में, वो सबसे लो इंटेलिजेंस लोग हैं पूरे देश के। नाकारे हैं, निकम्मे हैं, साफ कहता हूँ। एक बात बताओ, अगर देश का जितना ही मुसलमान है, अगर वो हिंदुत्व के खिलाफ होता है तो udhav thakrey को तो कोई गाली नहीं बकता मुसलमान। मैंने तो नहीं देखा, 2-3 वीडियो में कर चुका हूँ उद्धव भाई के लिए, मैंने तो नहीं देखा किसी मुसलमान ने उद्धव भाई को गाली देते हुए। हम्म, ऐसा क्यों? कभी समझा है तुम लोगों ने? देखो, हम जैसे राम भक्त और देश का जितना ही मुसलमान वर्ग है वो तुम लोगों से परेशान है। हम्म? वो हिंदुओं से परेशान नहीं है मुसलमान, ना ना हिंदू मुसलमान से परेशान है। तुम लोगों की सियासत की पोल खुल गई है, नेले पे धेला। मैं काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहा था, मैंने पिछले वीडियो में बोला था, मैं काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहा था कि कब मैं खेलूं बाजी। हम्म? मैंने तुम्हें कहा था ना कि जितनी तुम्हारी उम्र नहीं है, जब से मैं सियासत समझ रहा हूँ और सीखने की कोशिश करता हूँ, तुम लोगों को ऐसा लगा तुम लोगों ने सियासत सीख ली ना, तुम लोगों ने अंधभक्ति सीखी थी, सियासत नहीं। हम्म? अभी तुम लोग बच्चे हो, तो मेरे लाइव पे आके, मेरे वीडियोस पे आके जो भी तुम लोग बोलते हो, मैं तुम्हें पिछले वीडियो में भी तुम्हें मैंने ओपन कहा था, चुनौती दी थी कि तुम udhav thakrey को टैग करके उद्धव भाई की माँ बहन को गाली बक के दिखाओ, अगर तुम्हारे में हिम्मत हो तो। नहीं कर पाओगे तुम, क्योंकि तुम लोग फर्जी हो। तुम लोग की 80% आईडी जो होती हैं वो फर्जी होती हैं, मुझे पता है। तुम अपनी शक्ल भी नहीं लगा सकते, हुँ? तुम अपनी तस्वीर नहीं लगा सकते। तुम किसी ना किसी कंपनी के आईटी सेल हो। कंपनी बोलता हूँ मैं, गिरो। राजनीतिक पार्टियां ऐसी नहीं होती, ये कंपनियां होती हैं, जैसे डी कंपनी है ना, जैसे डी कंपनी होती है ना, वैसे कंपनी होती है, ठीक है। तो तुम लोग बच्चे हो, हम्म? और जो तुम लोग बार बार बांद्रा बांद्रा कर रहे हो ना, कल एक बार सूरत का वीडियो देख लेना, हम्म? तुम लोगों में बिल्कुल भी अक्कल नहीं है।
सूरत में भी जो हैं बैठे वो भी दिहाड़ी मजदूर ही हैं, और जो बांद्रा में गए वो भी दिहाड़ी मजदूर ही हैं, वो देश के ही बंदे हैं। और उसमें बता दूं मैं, उसके अंदर 70 से 75% हिंदू होंगे, समझे? 70 से 75% हिंदू होंगे। तो तुम्हारी पोल तो खुल गई, तुम्हारी राजनीति की पोल खुल गई, तुम्हारे IT cell की पोल खुल गई। हम्म, अब तुम बीच चौराहे पे नंगे खड़े हो, तुम्हें ये नहीं पता कौन से हिंदुत्व की तरफ जाए। श्री राम भक्त तो हमें असली, श्री राम भक्त हमें असली। और कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि इनके पिताजी का तो ये था वो था। ऐसा है कि बाला साहब ने कभी भी अपने जो देश के मुसलमानों की तरफ नफरत कभी नहीं करी है। वो सिर्फ खिलाफ रहे पाकिस्तान के खिलाफ, वो रहे बांग्लादेश के मुसलमानों के खिलाफ। थोड़ा इतिहास टटोलो, यूट्यूब पे जाके वीडियो देखो। और ज़रूरी नहीं है कि किसी का बाप अगर डॉक्टर हो तो उसका बेटा भी डॉक्टर बन जाता है। हुँ? बदलाव चाहिए ना तुम्हारे को, अच्छे दिन। हुँ? हम तुम्हें दिखाएंगे बदलाव कैसे होता है। और सोशल मीडिया की पकड़ भी हमें पता है क्या होगी आने वाले टाइम में। हम 2 साल आगे देखते हैं, ठीक है? तुम्हारे 6 साल ख़त्म हो गए हैं, हम नहीं ख़त्म होने देंगे। हमारे हिंदू भाइयों के, हमारे मुस्लिम भाइयों के, हमारे दलित भाइयों के, हमें चाहिए नेता जिसका परिवार हो, जिसके खुद के बीवी बच्चे हों, खुद का परिवार हो, ठीक है, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ ना हो। अनपढ़ नेता के पीछे अनपढ़ ही रहते हैं, पढ़े लिखे नेता के पीछे पढ़े लिखे ही रहते हैं। ये बहुत बड़ा फ़र्क है, समझ जाओ। और तुम लोगों को गाली वाली बकने से मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा तुम्हारा 6 साल से। ये आदतें अब ये जो तुम्हारी आदत है इसको बंद कर लो। मेरी चमड़ी बहुत मोटी है, बहुत मोटी खाल का हूँ मैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुमने वो एक कहानी सुनी होगी, एक बहुत बड़े किरदार हुआ करते थे अर्जुन। वो सिर्फ एक ही तरफ देखते थे, उनको बाकी कुछ दिखता नहीं था। बस वही समझ लो, वही समझ लो तुम लोग, ठीक है। और अभी तो मैंने खेल शुरू किया है, ये भी समझ लो। मैं आगे आगे कैसे पासे फेंकूंगा तुम्हें समझ में भी नहीं आएगा, और तुम लोगों को चौराहे पर नंगा लाके खड़ा कर दूंगा मैं, क्योंकि तुम श्री राम के नाम पे भी आज की तारीख में एक तरह से धब्बा हो। तुमने श्री राम को भी बेचा है, उनका भी तुमने ब्रांड बनाया है। मॉब लिंचिंग, लव जिहाद, ठीक है, वहाँ दलितों को मारना, इसके मुसलमानों को मारना, सब अपने आप चालू होता है, सब अपने आप बंद हो जाता है। क्यों? क्योंकि मैंने एक वीडियो में कहा था ना, वो पुराना खेल होता था जिसके अंदर बांधा जाता था धागा, एक छोटा सा लट्टू हुआ करता था, उसको धागा बांध के जितनी तेज धागे को खींचो उतना तेजी घूमता था लट्टू। ऐसे ही तुम्हारे कुछ पत्रकार भी हैं, वो भी लट्टू हैं, तुम भी लट्टू हो। और वो डोर किसके हाथ में है? जिसके पास दिमाग है। तुम्हारे पास अपना दिमाग तो है नहीं, ठीक है, तुम्हारे पास अपना दिमाग नहीं है, तुम खोखले हो चुके हो। और मैं और बता दूं, जो आर्थिक संकट में तुम लोग फंसने वाले हो ना, तुम्हारी सारी भक्ति निकल जाएगी, सारी भक्ति। जब बच्चों के स्कूल के पैसे देने लायक नहीं होंगे, हुँ? जब तुम्हारी माँ ने कुछ मांग लिया पच्चीस पचास हज़ार रुपये, तुम्हारी पैंट गीली हो जाएगी। जब तुम्हारे पिताजी ने कुछ तुमसे गाड़ी मांग ली बीस पच्चीस पचास लाख की, तो तुम घूमते फिरोगे, मोहल्ले में भागते फिरोगे। तुम्हारा ये हशर होने वाला है, ये पक्का है, ये पक्का है। इंडिया की जीडीपी ज़ीरो है अभी, ज़ीरो, टू पॉइंट फाइव नहीं है, ज़ीरो है, ठीक है। तो तुम्हारा बर्बादी होना तो तय हो चुका है, जो मैंने बहुत बारी तुम लोगों को चेताया है, पिछले छः साल से मैं बोले जा रहा हूँ, अपने काम की तरफ ध्यान दो। ये बीस बाईस पच्चीस साल के लौंडे जो आके यहाँ पे समय बर्बाद कर रहे हैं, तुमने अपने पिताजी का भी समय ख़त्म कर दिया, तुम्हारा भी ख़त्म कर दिया। अब तुम्हारा ब्याह शादी तो होने वाले है नहीं, कोई भी लड़की वाले का दिमाग तो ख़राब नहीं है कि तुम्हारे पल्ले अपनी लड़की बांध दे, ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है। तो तुम लोगों की ज़िंदगी ख़राब हो गई। अब तुम लोगों में अगर दम हो तो उद्धव बाल ठाकरे को माँ बहन की गाली बक के दिखाओ। और कुछ मुझे ऐसे लोग बोलते हैं आप उकसाते क्यों नहीं? उकसाता नहीं हूँ, उकसाता नहीं हूँ। ये जो थे ना गधे, ये आ गए थे घोड़ों के झुंड में और इनको लगा ये घोड़े हैं, तो मैं इनको अलग कर रहा हूँ। अलग हो जाओगे ये गधे, जितने भी गधे अलग हो, तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। तुम एक सोच को ढो के चल रहे हो जैसे गधे चलते हैं। हम लोगों को गधों की ज़रूरत नहीं है। तुम लोग कितने हो? दो पाँच करोड़, और क्या हो इससे ज़्यादा? कुछ भी नहीं। चवन्नी छाप लोग हो तुम लोग। चवन्नी छाप को चवन्नी छाप ही तो बोलेंगे, और क्या बोलेंगे। अब तुम्हें जो बोलना है बोलो। मेरे क्या काम है वो तो मैंने एक अभी सी एन एन का वीडियो डाल दिया, इसके नीचे ही है, सैंपल दिखाया तुम लोगों को। सबसे बड़ा स्वच्छ भारत अभियान मेरा ही था, हम्म, किसी का नहीं था। डेढ़ लाख बच्चे जुड़े हुए थे। तुमने क्या करा देश में बैठ के? सिर्फ सड़ान पैदा करी है, सिर्फ सड़ान पैदा करी है सोशल मीडिया पे, देश पे, ये सब, और तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। देश का हिंदू पढ़ा लिखा, देश का सारा मुसलमान, देश का सारा दलित उद्धव बाल ठाकरे के साथ खड़ा होगा, लिख के ले लो, ठीक है। तुम छुपने की जगह बना लो अपनी, जहाँ से निकले थे तुम्हें वही घुसेड़ दिया जाएगा वापस। हम लोगों को बदबू पसंद नहीं है भाई, देश में पढ़ा लिखा नेता पसंद है, परिवार वाला नेता पसंद है, जिसके लिए हिंदू मुसलमान सब एक हैं। बम्बई में सब एक साथ रहते हैं, एक ही बिल्डिंग के अंदर, जाके देख लेना। वैसे तुम्हारी औकात तो बम्बई की है नहीं, बम्बई में तो एक झोपड़पट्टी का भी किराया पचास हज़ार रुपये महीना होता है, वहाँ भी तुम नहीं पहुँच सकते। तो तुम अपने गांव खोपचे में बैठ के जो ये IT cell के काम करते रहे हो, ये तुम करते रहो, ठीक है। दो सौ तीन सौ डॉलर महीने की औकात है तुम्हारी, इससे ज़्यादा है नहीं। तो इधर मत आया करो, क्योंकि मैं अब तुम्हें धीरे धीरे खरोचना शुरू कर दूंगा।
और तुम्हें धीरे धीरे दर्द होगा, ये पक्की बात है। तुमने छः साल बहुत लोगों को दर्द दिया है, बहुत लोगों की ज़िंदगियां ख़राब करी है, ठीक है। तो अब बाजी पलट गई प्यारे, वो भी हिंदू हैं, हम्म? और उनके पिताजी जितने कट्टर हिंदू थे उतना तो शायद पिछले तीस चालीस साल में कोई भी नहीं था भारत में, ठीक है ना। तो अब वो पिताजी के बेटे को गाली बक के बताओ, उनके हिंदुत्व को ललकार के बताओ, तो तुम्हें पता लगेगा कि हिंदू शेर होता क्या है। सिर्फ सोशल मीडिया पे लिखने से हिंदू शेर पैदा नहीं होते हैं भाई। हिंदुओं के अपने कर्म हैं और वो कर्मों से तुम बहुत दूर हो चुके हो। तुम्हारी लिस्ट में पाप ही पाप लिखे हैं और तुम लोगों को नरक ही नसीब होगा, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है। तुम्हारे नेता जो बलात्कारी थे उसको बचाते हो तुम, तुम्हारे नेता जो दंगई थे उसको बचाते हो तुम, तुम्हारे नेता सारे लफड़े करते हैं उनको बचाते हो तो तुम तो तुम देशद्रोही हो, तुम ही अर्बन नक्सल हो। ये जो तुम लोगों पे थोपते रहते थे ना, अब मैं थोपूंगा तुम लोगों पे कि कौन देशद्रोही है, और साबित और करूंगा, साबित और करूंगा कि तुम ही देशद्रोही हो। असली पढ़े पढ़ा लिखा हिंदू वर्ग जितना भी तीस पैंतीस परसेंट है सारे उद्धव भाई के साथ खड़ा होगा। सारा मुसलमान बीस से बीस करोड़ अगर मुसलमान है, अगर दस करोड़ वोट है, सारा उद्धव भाई के साथ खड़ा होगा, कंप्लीट खड़ा होगा। क्योंकि उद्धव भाई अरविंद केजरीवाल के साथ भी अच्छी तरह काम करेंगे, ममता जी के साथ भी करेंगे, शिवराज जी चौहान साहब के साथ भी करेंगे, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करने वाले वो, टाइम नहीं है, ठीक है ना। जिस राज्य के वो मुख्यमंत्री है ना, वो भारत का ताज है mumbai, खर्चा वहाँ से चलता है। सियासत दिल्ली से चलती है मगर खर्चा mumbai से चलता है भाई, पैसा वहाँ है। समझ में आ गई बात? तो अभी तो मज़े करो, अभी खेल शुरू किया है, अभी आगे आगे देखो। और मुझे ये मत बोला करो भारत आ जाओ, ये आ जाओ। ये सोशल मीडिया ना, फेसबुक, ये भी अमेरिका से चल रहा है, ठीक है। जिस पे तुम गालियाँ लिखते हो ना बैठ के, वो अमेरिका से ही चलता है, वो भारत से नहीं चलता। तो यहाँ से क्या क्या चीज़ें चल सकती है वो तुम्हें पता नहीं है। हम कभी भी आज के वर्तमान प्रधानमंत्री के खिलाफ नहीं थे, ठीक है। हम उनके अंधभक्तों के खिलाफ थे। और मैंने बहुत बारी बोला है कि प्रधानमंत्री की सियासत के अंदर सबसे बड़े नासूर है वो उनके खुद के अंधभक्त हैं। हज़ारों बारी बोल चुका हूँ, चार साल पहले मैंने वीडियो डाला था। अगर सबसे बड़ी प्रॉब्लम खड़ी होगी सियासत में तो यही अंधभक्त होंगे, प्रधानमंत्री मोदी जी नहीं हैं। He is the right man with wrong supporters, that's it. He is the right man with wrong supporters, that's the problem, ठीक है ना। जैसे विराट कोहली की हो, आप ऐसा करो जिम्बाब्वे की टीम का कप्तान बना दो तो मैच नहीं जीत सकता। समझ में आ गई ना बात? अकेले कब तक बैटिंग करेगा? नहीं कर सकता। ऐसे तुम लोग आज के प्रधान सेवक के लिए नासूर हो, और हमें तो ये लगता है कि आज के प्रधान सेवक को तुम्हारे से बचाना ज़रूरी है, ये पक्की बात है, क्योंकि तुम लोग उन पे बोझ हो। तुम लोगों ने डिजिटल इंडिया हो, सिट इंडिया हो, शिट इंडिया हो, जो भी है, तुमने कुछ नहीं करा ना स्वच्छ भारत में तुम लोगों ने कुछ किया, कुछ नहीं किया, सिर्फ दिन भर गालियाँ बकने के एक सौ छियासठ रुपये का झुंझुना दे दिया, तुम्हारे झुंझुना नहीं घुंघरू पहना दिए, और तुम बस नाचते रहते हो तवायफों की तरह। यही तुम्हारा काम है। कोई पढ़े लिखे तुम्हारी तरफ देखते भी नहीं है, कोई नहीं देखते। Udhav Thackeray is the option for India for 2024। अगर इंडिया इंटेलिजेंट है और इंडिया और प्रॉब्लम में नहीं आना चाहता socially, then Uddhav Thackeray is the correct man. और अगर तुम लोगों ने अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारने को रख ही रखा है, सो बी it, दुनिया चलती जाएगी भाई, दुनिया किसी के नहीं रुकने वाली, ठीक है ना। पाँच पाँच सौ रुपये के लिए औरतें लाइनें लगा रही है, तुम्हारी माँ बहन बेटियाँ भी हैं जो लाइनें लगा रही है पाँच पाँच सौ रुपये के लिए, ठीक है। थोड़ा शर्म करो, शर्म करो, समझ में आ गई बात। तो जब udhav thakrey को तुम अगर समझते हो कि udhav thakrey हिंदू नहीं है, तो गाली लिखो, गाली लिखो, और मुझे वो पोस्ट बताओ और कमेंट बताओ, उस कमेंट में मुझे टैग करना जहाँ पे किसी मुसलमान ने udhav thakrey को माँ बहन की गाली बकी है, टैग करना मुझे, मैं देखना चाहता हूँ कौन है, ठीक है। तुम्हारा फर्जी, फर्जी हिंदुत्व नंगा खड़ा है चौराहे पे, ये सियासती हिंदुत्व था, ये श्री राम का हिंदुत्व नहीं था, शुरू से बोलते आ रहे, ठीक है। चलिए अंदर रहिए, घर के अंदर लॉकडाउन मतलब लॉकडाउन होता है। जो प्रधान सेवक ने बोला है उनकी बात समझिए, वो सही बोल रहे हैं। लॉकडाउन मतलब लॉकडाउन, थोड़े दिन की तकलीफ है, ठीक है, बाद में सब ठीक हो जाएगा। ऐसा तो है नहीं हर चीज़ का अंत होता है, जैसे बुराई का अंत होता है, जैसे Andhbhaktों का अंत होगा, वैसे कोरोना का भी अंत पक्का है। हरदम गलत चीज़ का अंत होता है, ठीक है ना, मगर इसके लिए साथ की ज़रूरत होती है। तो जो प्रधान सेवक ने अपील करी है उनके मजाक ना बनाएं। जो सोशल मीडिया मजाक करते हैं वो आप ही के हित के लिए बोल रहे हैं, ठीक है। अपने घर में रहिए, दो चार दिन की तकलीफ़ है, महीने भर की तकलीफ़ है, दैट्स फाइन, मगर कुछ अनहोनी हो जाए अपने परिवार में, उससे बेहतर है कि घर में रहिए, ठीक है। दो सब्जी खाते हैं, एक सब्जी खा लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। वो कुछ लोग तो हैं जिन लोगों को दो वक्त का छोड़ो, आधे वक्त का भी खाना नसीब नहीं हो रहा, उनकी तरफ देख लो, दिहाड़ी मजदूरों की तरफ, तो उससे ही आपको दिल में शांति मिल जाएगी कि हम इससे तो बेटर है।